नमस्कार, मैं ravish kumar. क्या भारत सरकार इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के बाद भी adani समूह की जांच नहीं करवाएगी? क्या सरकार ने कसम खा ली है? हिंडनबर्ग की रिपोर्ट अगर भारत पर हमला है तो क्या एक्सप्रेस की रिपोर्ट को भी भारत पर हमला बताया जाएगा? जबकि एक्सप्रेस की रिपोर्ट सवाल कर रही है कि adani डिफेंस कंपनी की एक पार्टनर कंपनी, उसमें किसका पैसा लगा है, वो कौन है, इसका पता नहीं है। आप सोचिए, कोई भी कंपनी जो मॉरिशस से चलती हो, अपना पैसा एक ऐसी कंपनी में लगाती है जिसका एक बड़ा साझीदार adani डिफेंस है, और उस पैसे का मुनाफा किसे जा रहा है इसकी जानकारी भारत में किसी को नहीं है। क्या यह रक्षा के क्षेत्र में संभव हो सकता है? होना चाहिए। कहीं ऐसा तो नहीं कि भारत पर हमला भारत के भीतर से हो रहा है। इस रिपोर्ट के बाद भी क्या भारत सरकार जांच नहीं कराएगी? आखिर भारत सरकार ने इसरो और डी आर डी ओ का ठेका एक ऐसी कंपनी को क्यों दिया जिसकी एक साझीदार का पता ही नहीं कि उसका अंतिम लाभार्थी कौन है? क्या सबका मालिक एक है जिसके बारे में हम जानते भी हैं और नहीं भी जानते हैं? आप देख रहे हैं ravish kumar official, हमारा यूट्यूब चैनल। आज के इंडियन एक्सप्रेस में जो रिपोर्ट छपी है वो अपने आप में भयानक है। क्या भारत के रक्षा क्षेत्र के उत्पादन में ऐसी कंपनी को ठेका दिया जा सकता है जो किसी और देश से फ्रंट कंपनी के रूप में काम करती है, मॉरिशस से काम करती है? बार बार मॉरिशस का नाम क्यों आ रहा है? विनोद adani और मॉरिशस, और अब रक्षा उत्पादन के काम में भी मॉरिशस। मेक इन इंडिया का नारा देने वाली सरकार रक्षा उत्पादन के मामले में दूसरे देश से चलने वाली फ्रंट कंपनी को कैसे काम दे सकती है? उस कंपनी में किसका पैसा है, बिना इस जानकारी के कैसे काम दे सकती है? और वो कंपनी उसी में पैसा लगाती है जिसमें adani डिफेंस का लगा होता है। संयोग भी कमाल के होते हैं। क्या अब भी इसकी जांच नहीं होगी? संसद में इस पर बहस नहीं होगी? एक्सप्रेस के साथ साथ the morning context की खोजी रिपोर्ट तो और भी भयानक सवाल उठा रही है कि अंबुजा सीमेंट और ए सी सी सीमेंट का मालिक कोई और है, विनोद adani है, gautam adani नहीं। क्या तब भी जांच नहीं होनी चाहिए? क्या यह सवाल इतने बेकार हैं? हम आज के वीडियो में दोनों रिपोर्ट पर विस्तार से चर्चा करेंगे। आप पूरा वीडियो देखिए और हिंदी प्रदेश की एक एक जनता को दिखाइए। यह रिपोर्ट अपने आप में भयानक है, कल्पना से बाहर है। क्या adani के लिए इस पर भी चुप रहना होगा कि डिफेंस के उत्पादन में जिस कंपनी का पैसा लगा है वो कंपनी मॉरिशस की है, मगर उसका मालिक कौन है नहीं मालूम है। और नहीं मालूम है तो क्या पूछना नहीं है, क्योंकि मामला adani का है। मिडिल क्लास होम लोन पर दस प्रतिशत इंटरेस्ट रेट देने लगा है, लेकिन क्या वो यह भी बर्दाश्त करेगा कि adani समूह पर चाहे जितनी रिपोर्ट आ जाए, जितने भी सवाल उठ जाएं, सरकार जांच नहीं करेगी और हम सरकार के साथ रहेंगे। संसद बहस नहीं करेगी और हम सरकार से नहीं पूछेंगे। आप सभी को adani युक्त नया भारत मुबारक हो। एक्सप्रेस और the morning context की रिपोर्ट पर आप पर्दा नहीं डाल सकते। अगर यह रिपोर्ट आई है कि अंबुजा सीमेंट का मालिक विनोद adani है, तो सेबी से लेकर तमाम संस्थाओं को इसकी जांच करनी चाहिए थी। क्यों नहीं जांच कर सकती हैं? क्या विनोद adani इस देश के कानून से ऊपर हैं? क्या gautam adani इस देश की जांच एजेंसियों, कानून और संविधान से ऊपर हो गए हैं? सेबी को बताना चाहिए कि अल्फा डिफेंस का मालिक कौन है, एलेरा कैपिटल का मालिक कौन है। इस देश के कानून से इस जानकारी को हासिल करना चाहिए। बताना चाहिए कि मॉरिशस की कंपनी का जो पैसा लगा है वो किस आदमी का है। लेकिन यह सब पता लगाने की कोशिश और जो भी इसकी मांग करता है उस पर तरह तरह की जांच एजेंसियां बिठा दी जा रही हैं। सेबी को बताना चाहिए था, मगर सेबी ने यह काम नहीं किया। जब पता नहीं है कि मॉरिशस की कंपनी का मालिक कौन है और इस कंपनी को डिफेंस का काम कैसे मिल गया, इतना तो सवाल आप पूछ सकते हैं अगर यह भारत पर हमला है तो। पता नहीं हमें अब क्या क्या देखना बाकी रह गया है। आज पता चल रहा है अंबुजा सीमेंट का मालिक gautam adani नहीं, विनोद adani है। एक दिन पता चलेगा सबका मालिक यह भी नहीं कोई और है। वही जो ट्रकों पर लिखा होता है सबका मालिक एक है। क्या तब भी सरकार को निष्पक्ष तरीके से जांच नहीं करानी चाहिए? इन सवालों से बचने का एक ही तरीका है और वो तरीका जल्दी ही काम में लाया जाएगा। देश को धर्म की राजनीति की आंच में जलाया जाएगा ताकि सारे लोग adani समूह के सवाल भूल जाएं और उन्हें यह भ्रम में डाल दिया जाए कि वे धर्म की रक्षा कर रहे हैं। सारे अधर्मों से बचने के लिए धर्म का इस्तेमाल हो रहा है। मेरी ये बात लिखकर पर्स में रख लीजिए, जांच की बात भूल जाइए। और तो और सी पी आई के सांसद के सुब्बा नारायण ने लोकसभा में सरकार से पूछा कि क्या सरकार ने अमेरिका के शॉर्ट सेलर हिंडनबर्ग रिसर्च द्वारा adani समूह की कंपनियों के विरुद्ध लगाए गए आरोपों की जांच करने के लिए किसी समिति का गठन किया है? तो लोकसभा में वित्त राज्य मंत्री पंकज चौधरी जवाब देते हैं, जी नहीं, तो जांच की बात सरकार ही कह रही है कि किसी जांच की कोशिश नहीं की गई है, जांच के लिए कमेटी नहीं बनाई गई है। चौबीस जनवरी को जब हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आती है तब कहा गया कि हिंडनबर्ग अमेरिका की एक संस्था है, इसके अपने हित हैं और भारत पर हमला है। लेकिन उस दिन की रिपोर्ट के बाद से उस रिपोर्ट के आगे जाकर भी नई नई रिपोर्ट आई है। ब्लूमबर्ग हो, Forbes, Economist, Financial Times, Al Jazeera, Washington Post ने नए नए तथ्यों को उजागर किए। अब तो भारत के दो समाचार संस्थानों ने भी नए और खतरनाक तथ्यों को उजागर किया है। आज के इंडियन एक्सप्रेस और the morning context की खबर के बाद भी अगर जांच नहीं होती है तो इसका मतलब है कि भारत में एक नया विधान आ गया है। याद रहे, आप केवल उस विधान के बारे में जानते हैं, उस विधान का विधाता कौन है उसका चेहरा आप नहीं जानते हैं। इसके लिए आपको मॉरिशस जाना होगा, वहां से पानी वाला जहाज पकड़कर गुजरात के मुंद्रा बंदरगाह पर उतरना होगा और फिर सड़क मार्ग से अहमदाबाद आना पड़ेगा, क्योंकि भारत से जांच के सारे रास्ते बंद कर दिए गए हैं। आज इंडियन एक्सप्रेस में संदीप सिंह, रितु सरीन और अमृता नायक दत्ता की रिपोर्ट छपी है। हम उसका सार बता रहे हैं, लेकिन आप पूरी रिपोर्ट पढ़िए और फिर बताइए कि इसमें उठाए गए सवाल भारत की रक्षा के लिए गंभीर हैं या नहीं। क्या adani के लिए भारत की रक्षा से जुड़े सवालों को भी नजरअंदाज कर दिया जाएगा? क्या adani भारत की रक्षा से भी बड़े हो गए? इस खेल में तीन कंपनियां हैं, A D T L Alpha Design Technologies Private Limited, यह कंपनी बेंगलुरु की है। adani डिफेंस यह कंपनी adani समूह की है और तीसरी कंपनी है एलारा कैपिटल। इस कंपनी का पैसा मॉरिशस की एक कंपनी का है। एलारा कैपिटल के निवेश से जो मुनाफा होगा उसका अंतिम लाभार्थी कौन होगा यह पता नहीं है ना। गजब का यह खेल। इस रिपोर्ट में संदीप सिंह बाकायदा एक चार्ट बनाकर बता रहे हैं कि डेढ़ से दो महीने के भीतर ए डी टी एल में adani डिफेंस भी निवेश करती है और वसाका भी। वसाका अल्फा की ही प्रमोटर कंपनी है। एलारा कैपिटल वसाका कंपनी में निवेश करती है और वसाका ए डी टी एल में निवेश करती है। इस तरह से रिपोर्ट के मुताबिक adani डिफेंस और वसाका ए डी टी एल के मैनेजमेंट पर कंट्रोल कर लेते हैं, उसके प्रमोटर बन जाते हैं। इतने कम समय में दोनों एक ही कंपनी में घुस रहे हैं। ये तो संयोगों का भी बाप संयोग है। मॉरिशस का नाम आते ही विनोद adani का ध्यान आ जाता है, मगर इस रिपोर्ट में विनोद adani से कोई संबंध नहीं जोड़ा गया है। लेकिन सवाल उठाया गया है कि इस निवेश से जो लाभ होगा उसका अंतिम लाभार्थी कौन होगा? यही एक सवाल है जो किसी को डरा रहा है। अगर डर नहीं लगता तो सरकार संयुक्त संसदीय समिति से जांच की बात मान लेती। इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट को समझना सभी के बस की बात नहीं है, मगर मुश्किल नहीं है। अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे तो तीनों रिपोर्टर ने बेहद सरलता से इस खेल का पर्दाफाश कर दिया है। इसरो और डी आर डी ओ के साथ कोई कंपनी करार करे, उस कंपनी में ऐसी कंपनी का पैसा हो जो विदेश से आता हो, मगर विदेश में किसका पैसा है वो भारत सरकार को पता ही ना हो। ये तो हद हो गई। तभी प्रधानमंत्री ने कहा कि जिन्हें गैस का सिलेंडर दिया है, प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत आवास दिया है, उनसे पूछना होगा, संसद में कहा। इन लोगों को कैसे पता होगा कि सिलेंडर देकर इसरो और डी आर डी ओ का ठेका उनको दे दिया जिनका पता ही नहीं है। उस लाभार्थी का नाम प्रधानमंत्री को मालूम है जिन्हें सिलेंडर दिया है, मगर उस लाभार्थी का नाम प्रधानमंत्री को नहीं मालूम है जिसका पैसा एक ऐसी कंपनी में लगा है जिसे इसरो और डी आर डी ओ ने ठेका दिया है। अब आप इस खेल को ठीक से समझ रहे होंगे। adani समूह ने इंडियन एक्सप्रेस को जवाब दिया है, मगर इस सवाल का जवाब नहीं दिया, अंतिम लाभार्थी कौन है? सबसे बड़ा सवाल यही है। एक्सप्रेस की रिपोर्ट का मूल सवाल यही है कि एलारा कैपिटल ने जो वसाका में निवेश किया है वो किसका पैसा है? क्या अब पाकिस्तान या चीन का डर नहीं? इसी डर के नाम पर जांच करा लेते संयुक्त संसदीय दल से, समिति से। हम धीरे धीरे इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के बारे में बता रहे हैं, मॉर्निंग कॉन्टेक्स्ट की रिपोर्ट के बारे में भी बताएंगे। आप इस पूरे वीडियो को इत्मीनान से देखते जाइएगा। दो हज़ार बीस में रक्षा मंत्रालय के साथ ए डी टी एल यानी अल्फा का पाँच सौ नब्बे करोड़ का करार हुआ। इस पैसे से पेचोरा मिसाइल और रेडार सिस्टम को उन्नत किया जाना है। एक्सप्रेस की रिपोर्ट के अनुसार ए डी टी एल के दो मालिक हैं, एक gautam adani और दूसरा एलारा। एलारा का मालिक कौन है पता नहीं। एक्सप्रेस ने लिखा है कि एलारा इंडिया अपॉर्चुनिटीज फंड एक वेंचर कैपिटल फंड है जिसे एलारा कैपिटल संचालित करता है। एलारा इंडिया मॉरिशस में पंजीकृत है। ये मॉरिशस में रजिस्टर्ड उन चार बड़ी कंपनियों में से है। एलारा कैपिटल ने adani समूह की कंपनियों में पैसे लगाए हैं। पिछले तीन साल में एलारा ने adani समूह की कंपनियों में अपनी शेयर होल्डिंग काफी कम की है। उसके बाद भी उसकी होल्डिंग का मूल्य नौ हज़ार करोड़ के आसपास है। इंडियन एक्सप्रेस की यह रिपोर्ट बेहद खतरनाक खेल को उजागर कर रही है।
एक ऐसा खेल जिसके लिए देश की रक्षा को दांव पर लगाया जा रहा है। राहुल गांधी ने इस बारे में भी सवाल किया था, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से पूछा था कि रक्षा कंपनियों में किसका पैसा लगा है, ये पैसा आ कहां से रहा है। क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी राहुल गांधी के सवालों का सामना नहीं कर पा रहे हैं? जिस बीजेपी के नेता आराम से राहुल की हर बात की धज्जियां उड़ा देते हैं, उस बीजेपी के नेता और सर्वोच्च नेता राहुल के इन सवालों का जवाब क्यों नहीं दे पा रहे हैं? क्या राहुल ने सही जगह पर हाथ रख दिया है? क्या अब रक्षा मामलों में भी समझौता होगा तो भी बीजेपी चुप रह जाएगी? किसके लिए? adani समूह के लिए। अपनी रिपोर्ट में एक्सप्रेस ने बताया है कि बेंगलुरु की डिफेंस कंपनी अल्फा में एलारा और adani ही बड़ी हिस्सेदार और साझेदार है। इनके पास अल्फा कंपनी का इक्यावन दशमलव छह पांच प्रतिशत हिस्सा है। adani डिफेंस के पास एलारा का छब्बीस प्रतिशत हिस्सा है। वहीं वसाका प्रमोटर और डेवलपर इसके सबसे बड़े प्रमोटर हैं। एलारा के पास शून्य दशमलव पांच तीन प्रतिशत हिस्सा है, लेकिन एक्सप्रेस ने अपनी तफ्तीश में पाया है कि वसाका प्रमोटर का चवालीस दशमलव तीन प्रतिशत हिस्सा एलारा ने दो हज़ार अठारह में खरीद लिया था, जिसके बाद कुल मिलाकर एलारा अल्फा में छब्बीस प्रतिशत हिस्से का मालिक है। अनुवाद करने और समझने में हमसे चूक नहीं हुई है तो इस रिपोर्ट के बाद किसी भी नागरिक के होश उड़ जाने चाहिए। सांसद पूछ रहे हैं, जवाब नहीं दिया जा रहा है। पत्रकार पूछ रहे हैं, जवाब नहीं दिया जाता। इंडियन एक्सप्रेस ने जब रक्षा मंत्रालय से पूछा तो कोई जवाब नहीं आया। सरकार क्यों नहीं बता सकी कि ए डी टी एल में जिस एलारा कैपिटल का पैसा लगा है वो किसका है, उसका अंतिम लाभार्थी कौन है? असली लाभार्थी योजना तो इधर चल रही है जिसका नाम ही पता नहीं। क्या इससे भारत के लोकतंत्र की गरिमा कम नहीं होती? केवल इसी से होती है कि राहुल ने विदेशों में क्या बोल दिया, लेकिन विदेश की कोई फ्रंट कंपनी भारत के रक्षा सौदे में पैसा लगा रही है और वो पैसा किसका है वो भारत सरकार को मालूम नहीं। लोकतांत्रिक तरीके से विपक्षी दल सवाल पूछते हैं तो सवाल का जवाब नहीं दिया जाता। क्या इससे भारत की गरिमा कम नहीं होती है? इस सवाल का जवाब राष्ट्रवाद के किस नियम के तहत नहीं दिया जा रहा है? adani group ने जवाब दिया मगर रक्षा मंत्रालय ने नहीं दिया एक्सप्रेस को। adani group की कंपनी adani डिफेंस दो हज़ार सत्रह में रक्षा उत्पादन के लिए साझेदार खोज रही थी, यह जवाब में लिखा है। कई कंपनियों के विकल्प का अध्ययन किया गया और उसमें से Alpha design technology limited A D T L का चयन हुआ। दो हज़ार अठारह में adani डिफेंस ने अल्फा में पैसे लगाए। इसमें एलारा इंडिया फंड की हिस्सेदारी मामूली है। सबसे बड़ा प्रमोटर वसाका प्रमोटर है जो मुरुगप्पा ग्रुप का है। लेकिन एक्सप्रेस इनके जवाब से सहमत नहीं है। रिपोर्ट में लिखा है कि वसाका में सबसे बड़ी हिस्सेदारी एलारा की है और यह जवाब नहीं मिला कि अंतिम लाभार्थी कौन है। आपको याद होगा चार सौ तेरह पन्नों के अपने जवाब में adani समूह ने एलारा से किसी तरह के संबंध को नकार दिया था। एक्सप्रेस की रिपोर्ट में है कि वसाका में बड़ी हिस्सेदार एलारा है, ये सोचिए, जबकि adani समूह ने कहा कि मुरुगप्पा ग्रुप है। एलारा में किसका पैसा है, इशारा तो किया जा रहा है, मगर रक्षा की कंपनी में इशारे से कैसे काम चलेगा? जांच के बाद जनता को बताया जाना चाहिए कि सबका मालिक कौन है, अंतिम लाभार्थी कौन है। हमने दो फरवरी के वीडियो में फोर्ब्स पत्रिका की एक रिपोर्ट का जिक्र किया था। फोर्ब्स के जॉन हायट ने अपनी रिपोर्ट में दावा किया कि इस बात के सबूत हैं कि adani group ने अपने ही एफ पी ओ सेल में खरीदी की थी। तब सवाल उठा था कि क्या adani समूह से जुड़ी कोई कंपनी ही अपना शेयर बेचकर adani समूह का एफ पी ओ ले रही थी। बाद में adani ने एफ पी ओ ही रद्द कर दिया। हिंडनबर्ग ने अपनी रिपोर्ट में जिन दो कंपनियों पर adani group के साथ मिलकर अकाउंटिंग फ्रॉड और स्टॉक मार्केट में हेराफेरी का इल्जाम लगाया है, वे दोनों adani group के एफ पी ओ में अंडरराइटर बताई गई थीं, ऐसा फोर्ब्स ने लिखा। एक का नाम है Elara capital India private limited, जो इंग्लैंड की निवेश कंपनी एलारा कैपिटल की सहायक कंपनी है, और दूसरी है मोनार्क नेटवर्थ कैपिटल। हिंडनबर्ग ने लिखा है कि एलारा के एक फंड के पास कथित रूप से adani समूह में तीन अरब डॉलर के स्टॉक हैं। इसी एलारा कैपिटल के निदेशक पद से इंग्लैंड के पूर्व प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन के भाई जो जॉनसन ने इस्तीफा दिया था। जो जॉनसन एलारा कैपिटल के निदेशक थे। सरकार जांच नहीं कर रही है। गोदी मीडिया के जरिए हिंदी प्रदेश की जनता को कंट्रोल कर लिया गया है। उसके पास adani समूह से जुड़ी ऐसी खबरों को पहुंचने नहीं दिया जा रहा है। रक्षा के नाम पर चिल्लाने वाले हिंदी अखबार क्या एक्सप्रेस की रिपोर्ट में उठाए गए सवालों को पहले पन्ने पर छापेंगे? अब आपको पता चलेगा कि वो रक्षा को लेकर चिंतित हैं या किसी एक समूह की रक्षा में आपको भरमाने के काम में उलझे हुए हैं। अब आपको हिंदी अखबारों की असलियत का पता चल जाएगा। लेकिन इतना सब कंट्रोल करने के बाद भी कहीं ना कहीं से भांडा फूट जा रहा है। अब देखिए, एक फरवरी को फोर्ब्स पत्रिका की रिपोर्ट आई थी, उसमें एलारा कैपिटल का जिक्र था, हिंडनबर्ग की रिपोर्ट में भी जिक्र था। तब adani समूह ने जवाब दिया कि एलारा से कोई संबंध नहीं। लेकिन एक्सप्रेस की रिपोर्ट है कि एलारा वसाका कंपनी में प्रमोटर है, वसाका ए डी टी एल में हिस्सेदार है, जिसमें adani डिफेंस भी हिस्सेदार है। पूरी दुनिया में adani समूह के इन मामलों के कारण भारत की साख खराब हो रही है। आखिर वजह क्या है कि सरकार जांच नहीं करा रही है? मॉर्निंग कॉन्टेक्स्ट में अद्वैत पलेपू और निहार गोखले की एक रिपोर्ट ने हंगामा मचा दिया है। इस रिपोर्ट में लिखा है कि adani समूह अंबुजा सीमेंट्स और ए सी सी का मालिक नहीं है, दूसरी कंपनियां मालिक हैं जिन्हें विनोद adani कंट्रोल करते हैं। adani समूह ने इस डील के लिए Endeavour Trade and Investment Limited नाम के एक स्पेशल पर्पस व्हीकल का इस्तेमाल किया था। इसके मालिक विनोद हैं, ऐसा मॉर्निंग कॉन्टेक्स्ट ने अंबुजा सीमेंट के फाइनल ऑफर लेटर का हवाला देते हुए दावा किया है। मॉर्निंग कॉन्टेक्स्ट ने अपनी रिपोर्ट में दावा किया है कि adani एंटरप्राइजेस और adani समूह की किसी भी लिस्टेड कंपनी या उनकी सहायक कंपनियों ने अंबुजा सीमेंट या ए सी सी का अधिग्रहण नहीं किया है, जबकि gautam adani ने सारी दुनिया और अपने शेयर धारकों को यही संदेश दिया था कि adani समूह ने इन सीमेंट कंपनियों का अधिग्रहण किया है। इस बारे में ब्लूमबर्ग ने भी रिपोर्ट की थी, मगर मॉर्निंग कॉन्टेक्स्ट की रिपोर्ट बताती है विनोद adani मालिक हैं, gautam adani नहीं। मॉर्निंग कॉन्टेक्स्ट जनता की मदद से सब्सक्रिप्शन से चलने वाली वेबसाइट है। ये लोग खतरे उठा रहे हैं, लेकिन जिस गोदी मीडिया को जनता के पैसे से विज्ञापन दिया जाता है, बाजार अपने पैसे से विज्ञापन देता है, वो गोदी मीडिया इनके उठाए हुए खतरे को आगे भी नहीं बढ़ाता है। इस तरह से खबरों पर रोक लगाई जा रही है और आप उस गोदी मीडिया को देखकर अपना कितना वक्त खराब करते हैं इसका अंदाजा नहीं है। इनमें हिम्मत नहीं है कि इस तरह की रिपोर्ट कर सकें। मॉर्निंग कॉन्टेक्स्ट की ये रिपोर्ट बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि पिछले हफ्ते फाइनेंशियल टाइम्स में सूत्रों के हवाले से खबर छपी थी कि adani अंबुजा सीमेंट में अपना शेयर बेचेंगे। छपा था कि हिंडनबर्ग के बाद से ये पहला ऐसा मौका है जब adani समूह को कोई एसेट बेचने की नौबत आई है। यह भी लिखा था कि चार पाँच प्रतिशत स्टेक बेचकर चार सौ पचास मिलियन डॉलर जमा किए जाएंगे। adani के पास अंबुजा का तिरसठ प्रतिशत शेयर है। चौदह अंतर्राष्ट्रीय बैंकों ने उस डील के लिए चार दशमलव पाँच अरब डॉलर दिए थे। फाइनेंशियल टाइम्स की खबर के अनुसार शेयर adani बेचेंगे, लेकिन मॉर्निंग कॉन्टेक्स्ट के अनुसार adani तो अंबुजा सीमेंट के मालिक ही नहीं है। तो कौन बेच रहा है और किसके पास ये पैसा जा रहा है? क्या इस सवाल का जवाब खोजने के लिए जांच एजेंसियों को gautam adani के दफ्तर नहीं जाना चाहिए?
क्या ये अच्छा नहीं होता कि सरकार निष्पक्षता से जांच कराती और जनता के सामने सारी बातें रख देती, ताकि जनता को विश्वास हो जाता कि भारत में कॉरपोरेट गवर्नेंस में इस तरह की कोई खामी नहीं है। कोई अनजान कंपनी जिसके मालिक का पता ना हो, कम से कम इसरो और डी आर डी ओ के काम में कॉन्ट्रैक्ट नहीं ले सकती है। क्या हम कोई माफिया स्टेट में रह रहे हैं कि कोई भी सवाल आए, किसी भी रिपोर्ट में सवाल उठे, हम ध्यान नहीं देंगे? सवाल करने वाले को आप जेल में डाल दीजिए, जमानत रद्द करवा दीजिए, महीनों जेल में डलवा कर रखिए। gautam adani की ताकत तो समझ में आती है आती है तो अब उनके कारण भारत की व्यवस्था को उनके पूरे खानदान का बोझ उठाना पड़ेगा। क्या यह परिवारवाद नहीं है? आखिर जांच एजेंसियां विनोद adani के जाल की जांच क्यों नहीं करती हैं? इतने बड़े व्यापारिक समूह की साख दांव पर लगी है, कम से कम उसे ही आगे आकर कहना चाहिए कि सभी मामलों की जांच हो। gautam adani फिर से अपनी लंबी कार में बैठकर किसी टीवी चैनल के दफ्तर में जाए या अपने ही चैनल के दफ्तर में जाएं और कहें कि हम ऑन रिकॉर्ड मांग करते हैं कि भारत सरकार संयुक्त संसदीय समिति से जांच कराए, हम सारे कागजात उपलब्ध करा देंगे, क्योंकि जांच एजेंसियों की साख तो आप जानते हैं कि किस तरह की है। वे जब जांच करेंगी तो क्या नतीजा निकलेगा ये पहले से लोगों को पता है। सुप्रीम कोर्ट ने जो कमेटी बनाई है उस पर भी विपक्ष ने सवाल उठाए हैं। विपक्ष चाहता है कि संसद के सदस्य, सांसद उस जांच समिति में रहें और तथ्यों की जांच हो। यह क्यों नहीं हो सकता है? क्या यह adani समूह के लिए अच्छा नहीं है? अगर सब कुछ दूध का दूध धुला हुआ है तो, पानी का पानी है तो, या डर यह है कि जांच होगी तो उसका चेहरा सामने आएगा जिसके बारे में पूछा जा रहा है सबका मालिक कौन है। हमने बीस फरवरी के एक वीडियो में बताया था कि कांग्रेस प्रवक्ता जयराम रमेश ने adani समूह और सरकार से सवाल पूछा है कि सोलह सितंबर दो हज़ार बाईस को adani समूह ने घोषणा की कि adani परिवार ने Endeavour Trade and Investment Limited एक विशेष प्रयोजन वाहन स्पेशल पर्पस व्हीकल के माध्यम से अंबुजा सीमेंट्स लिमिटेड और ए सी सी लिमिटेड के अधिग्रहण को सफलतापूर्वक पूरा कर लिया है। इस अधिग्रहण ने adani को भारत के दूसरे सबसे बड़े सीमेंट उत्पादक के स्तर पर पहुंचा दिया। अधिग्रहणकर्ता द्वारा सेबी में दायर दस्तावेजों में स्पष्ट रूप से कहा गया है कि अधिग्रहणकर्ता का अंतिम लाभकारी स्वामित्व श्री विनोद शांतिलाल adani और श्रीमती रंजन बेन विनोद adani के पास है।
क्या adani समूह के लिए अब विनोद adani से दूरी बनाना हास्यास्पद झूठ नहीं होगा? तो क्या अब भी राष्ट्रवाद के नाम पर राजनीति करने वाले सरकार से सवाल नहीं करेंगे कि adani समूह को लेकर ऐसा क्या है कि कोई भी रिपोर्ट आती है तो सरकार जांच नहीं कराती है? क्या धर्म के नाम पर राजनीति हमेशा धोखा ही देगी? मंदिर बनाने का साहस है तो सच बोलने का साहस भी होना चाहिए। क्या हमारा धर्म इतना कमजोर करता है कि सवाल उठे तो भाग जाएं और पूछने वाले का गला दबा दें, उसके पीछे जांच एजेंसियां लगा दें? धर्म का इससे खराब इस्तेमाल दूसरा हो ही नहीं सकता। क्या भारत के किसी भी अफसर में दम नहीं है कि gautam adani को नोटिस भेज दे और इस्तीफा देकर मेरी तरह यूट्यूबर बन जाए? क्या हम इतने कमजोर हो गए हैं? कल्पना कीजिए कि एक दिन gautam adani में ही नैतिक बल आ जाए दैवी कृपा से। धर्म की राजनीति के इस दौर में जब नेता भगवान हो सकते हैं तो किसी में दैवी कृपा से नैतिक बल भी आ सकता है। तो gautam adani में नैतिक बल आ जाए किसी दिन और वो अपने टीवी चैनल पर आएं और देश को बता दें कि सबका मालिक कौन है। नमस्कार, मैं ravish kumar.